Hello everyone, welcome back to our channel Literary Nerds. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सीटेट एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। So as per the previous notification of CTET, आप आज से अपने एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शन कर सकते हो अगर आपको अपना एग्जाम सिटी चेंज करना है तो। सो, आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें अगर आपको अपना Exam center change करना है। एंड ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें प्रॉपर प्रोसेस पता चल जाए एंड आपसे कोई मिस्टेक ना हो, क्योंकि ये वन टाइम है, आप दूसरी बार अपना Exam center change नहीं कर पाओगे। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूँगी कि जो भी हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ऐसी और वीडियोस के लिए। एंड अगर आप चाहते हैं कि हमारी वीडियो अपलोड होने की आपको नोटिफिकेशन मिले तो आप बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको सीटेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा जो है W W W dot C TET dot N I C dot in. जैसे ही आप ये ऑफिशियल वेबसाइट क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक होम पेज ओपन होगा। आपको स्क्रॉल डाउन करना है वहाँ पर एंड वहाँ पर आपको दिखेगा लिखा हुआ click here for exam city correction. काफ़ी बड़ा बड़ा लिखा है एंड ग्रीन बॉक्स में लिखा है, आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। एंड जैसे ही आप ये क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास एक ऐसा पेज ओपन होगा जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म आपके पास भरा हुआ आएगा, सीटेट जनवरी 2021 के लिए आपको चेंज करना है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपको डालना होगा, अपना एप्लीकेशन नंबर जो आपको मिला होगा जब आपने फॉर्म फिल करा होगा। पासवर्ड वही फिल करना है जो आपने तब डाला था। एंटर सिक्योरिटी पिन, सो इसके नीचे सिक्योरिटी पिन दी हुई है, आपको ये एज it is copy करनी है same to same and sign in कर देनी है। Then अगर आप पासवर्ड भूल गए हो या एप्लीकेशन नंबर भूल गए हो, मिसप्लेस हो गया कहीं आपसे, तो यहाँ आपके पास ऑप्शन आ रहा है नीचे लेफ्ट हैंड साइड पे फॉरगॉट पासवर्ड का एंड राइट हैंड साइड पे फॉरगॉट एप्लीकेशन नंबर का। सो इन केस अगर आपको ये नहीं याद है तो आप इन पे क्लिक कर सकते हो। इसका प्रोसेस अलग है, अगर आप पासवर्ड भूल गए हो तो आपको वो तीन चार ऑप्शंस देगा। एप्लीकेशन नंबर में भी आपको तीन चार ऑप्शंस दिए जाएंगे कि आपको ये एप्लीकेशन नंबर या पासवर्ड कैसे रिट्रीव करना है, आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाए, ईमेल आईडी पर, या फिर आपको वो सिक्योरिटी क्वेश्चन बोलेगा जो आपने अपने फॉर्म फिलअप करते टाइम फिल किया होगा। सो आप इन तीनों में से कुछ भी आंसर कर सकते हैं ताकि आपको ये दोनों चीज़ें मिल जाएं इन केस आपके पास ये दोनों में से कोई चीज़ नहीं है, दोनों नहीं है या एक भी नहीं है। Then आपको क्लिक करना है साइन इन पर। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करोगे नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जहां पर आपको सारी टैब्स दिखेंगी। आपकी रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट है, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट है या नहीं, इमेज अपलोड कंप्लीट है, एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट कंप्लीट है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको दिखेंगी।
देन आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा करेक्शन एंड एप्लीकेशन फॉर्म। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो या आपको दिख रहा होगा, यानी आप अपने फॉर्म में एडिट कर सकते हो चीज़ें जहाँ पे भी आपको रिक्वायर्ड है। सो आप यहाँ पे क्लिक करोगे करेक्शन एंड एप्लीकेशन फॉर्म पे। देन आपके सामने एक नेक्स्ट पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो आपके पास टू पॉइंट्स हैं, जिसमें से फर्स्ट पॉइंट में ये मेंशन्ड है कि आपको करेक्शन जो भी करनी है एग्जाम सिटी में, ये वन टाइम एक्टिविटी है, आप इसके बाद वापस नहीं कर सकते हो चाहे कुछ भी हो जाए। सो आप जो भी सिलेक्ट करो वो सोच समझ कर सिलेक्ट करना। अगर आप चेंजेस कर रहे हो तो ये फाइनल चेंजेस होंगे, इसके बाद आप चेंजेस नहीं कर सकते हो। सेकेंड पॉइंट में मेंशन्ड है कि अगर आपने करेक्शन करा है तो आपको ये एडवाइस किया जाता है कि कैंडिडेट्स उसका प्रिंट आउट रख लें ताकि आपके पास रिवाइज कंफर्मेशन हो आपके Exam center change होने की फॉर फ्यूचर रेफरेंस। देन आपको नीचे टिक बॉक्स दिख रहा होगा, आपको वहां पे क्लिक करना है, आई एग्री पे टिक करोगे एंड देन नीचे प्रोसीड फॉर करेक्शन वहां पे आप क्लिक करोगे। सो, आपके सामने आपका पूरा फॉर्म डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो आपने जो भी सेंटर भरा था आप इसे चेंज कर सकते हो। आपने फोर प्रेफरेंसेस भरी होंगी तब, अब आप अपने अकॉर्डिंगली अगर आप अपने होम टाउन में रह रहे हैं या फिर आप कहीं और रह रहे हैं जिससे आपको एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना है एंड आप चाहते हैं कि आप वहाँ का सेंटर ही दें, तो आप वहाँ का सेंटर दे सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है फर्स्ट प्रेफरेंस जो आप डालें आपको वही मिले। सो आपसे फोर प्रेफरेंसेस ली जाएंगी एंड अवेलेबिलिटी कराने की कोशिश पूरी करी जाएगी। सीबीएसई ने ये बोला था कि अगर वो आपको सेंटर चेंज करने का मौका दे रहे हैं तो वो पूरी ट्राई करेंगे कि जो आप सेंटर डाल रहे हो आपको वही मिल जाए। तो जो भी सेंटर आपने चेंज किया इस फॉर्म के नीचे फिर सबमिट का ऑप्शन आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर देना एंड इसका प्रिंट आउट ले लेना। सो ये था चेंजेस करने का प्रोसीजर। आप इस प्रोसेस से अपने CTET के एप्लीकेशन फॉर्म में अपना एग्जाम सिटी सेंटर चेंज कर सकते हैं। So that's it from my side. अगर आपको कोई और डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, हमारी आईडी है Literary nerds अंडरस्कोर और you can mail us at nerdsliterary at gmail dot com. We will reply you within twenty four hours. Till then don't forget to subscribe our channel Literary Nerds. Thank you and take care.